तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? भूगोल में मैं आप सभी को भूगोल का जो प्रथम अध्याय है, प्रथम अध्याय क्या है? मानव भूगोल, ठीक है। मानव भूगोल के अंतर्गत प्रकृति एवं विषय क्षेत्र को मैं आपको समझा दिया था, यानी यूँ कहें तो भूगोल का प्रथम अध्याय मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया था। प्यारे बच्चों, आज मैं आप सभी को भूगोल के प्रथम अध्याय का प्रश्न उत्तर कराने के लिए जा रहा हूं, ठीक है। प्यारे बच्चों, यह प्रश्न उत्तर खासकर उन बच्चों के लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है जो बच्चे 2022 में Exam देंगे, ठीक है। प्यारे बच्चों, इस लघु प्रश्न उत्तर में मैं आपको ना तो एम वी वी आई प्रश्न बताऊंगा और ना ही वी वी आई प्रश्न बताऊंगा, ठीक है। यानी कि एम वी वी आई और वी वी आई प्रश्न मैं आपको नहीं बताऊंगा। यदि आप एम वी वी आई प्रश्न जानना चाहते हैं और इस लघु उत्तर लघु उत्तर प्रश्न का पीडीएफ लेना चाहते हैं और अन्य प्रकार का सुविधा चाहते हैं तो इसके लिए प्यारे बच्चों आपको डेढ़ सौ रुपये का शुल्क देना पड़ जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बस आप चैनल पर जाइएगा, ठीक है। सब्सक्राइबर के बगल में यहाँ पर यहाँ पर कुछ प्रकार आपका ज्वाइन लिखा होगा, उस ज्वाइन के बटन पे क्लिक करना है और 12th पेड कोर्स को ज्वाइन करना है। 159 का यह कोर्स है, ठीक है। यदि आप 159 पेड करते हैं तो आपको क्या लाभ मिलेगा, आपको सर्वप्रथम लाभ यह मिलेगा कि आप आप चैप्टर बाय चैप्टर जान पाएंगे कि कौन से प्रश्न एम वी वी आई प्रश्न है जो कि 2022 के Exam में आएंगे ही आएंगे और कौन सा वी वी आई प्रश्न है। साथ ही साथ आपका जितना भी पीडीएफ फाइल होगा प्रश्न उत्तर का, चाहे वो लघु हो, दीर्घ हो, ऑब्जेक्टिव टाइप हो, ठीक है, सारे के आ, सारे आपके पीडीएफ फाइल में मिल जाएंगे और एम वी वी आई और वी वी आई क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, यदि आप इनका सुविधा लेना चाहते हैं तो आप अवश्य रूप से ज्वाइन बटन पर जाकर के पेड कोर्स को ज्वाइन कर लें, ठीक है। प्यारे बच्चों, हमारा प्रथम प्रश्न निकल करके आता है। प्रथम प्रश्न है, मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, उत्तर आपका किस प्रकार से है ना, प्यारे बच्चों देखिए इसका उत्तर, ठीक है, उत्तर करने के लिए आप है ना क्या है ना जाए, हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, मैंने एक लिंक दे दिया है वेबसाइट का, उस लिंक को क्लिक करिए, आपको क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा पूरा पूरा। आप वेबसाइट के जरिए आप इसे चाहे तो कॉपी में अच्छे तरह से लिख लें, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ। चूँकि ये सभी पॉइंट तो वैसे भी मैंने समझा दिया है और आज मैं आपको फिर से समझा देता हूँ, ठीक है, जिससे जिसके कारण क्वेश्चन आंसर भी ये ना हो जाएगा, आप अच्छे तरीके से समझ भी है ना लेंगे। और जब लिखना हो तो आप वेबसाइट से ही से ही लिखिएगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, प्रश्न है मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, ठीक ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, जैसा कि हम जानते हैं मानव अपने वातावरण से क्या है तो पूर्ण रूप से स्वतंत्र नहीं है, यानी कि आज़ाद नहीं है, यानी कि मानव बिना पानी का रह पाएगा, बिना ऑक्सीजन का रह पाएगा, नहीं रह पाएगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि मानव क्या है, तो मानव आ, प्रकृति पर ही डिपेंडेंट है, ठीक है, यानी कि प्रकृति से आज़ाद नहीं है, ठीक है। तो मानव एवं वातावरण यानी यानी कि जो पर्यावरण है, मानव एवं वातावरण दोनों का संबंध परस्पर क्या है, तो अटूट है, और इन्हीं संबंधों का अध्ययन ही विशेष रूप से क्या कहा जाता है, तो मान तो मानव भूगोल कहा जाता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यूं हम कह सकते हैं कि मानव और पर्यावरण, ठीक है, मानव और पर्यावरण के बीच का जो रिश्ता है, जो संबंध है, उसी का अध्ययन ही क्या कहलाता है, तो मानव भूगोल कहलाता है, ठीक है। प्यारे बच्चों यदि हम परिभाषा की बात करें, देखिए आपको दो नंबर के Exam में आएगा, मात्र दो नंबर के Bihar Board में, तो दो नंबर में पूछा जाएगा कि मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, तो आपको बस इतना उत्तर लिखना है, यहां से लेकर के बस यहां तक, ठीक है, जितना हम घेर रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं मानव अपने वातावरण से पूर्णतः स्वतंत्र नहीं है, मानव एवं पर्यावरण दोनों का संबंध परस्पर एवं अटूट है, इन्हीं संबंधों का अध्ययन ही विशेष रूप से क्या कहा जाता है, तो मानव भूगोल कहा जाता है, ठीक है। दो नंबर में बस इतना लिखना है। कभी-कभी इसी प्रश्न को दीर्घ में पूछ दीर्घ में पूछ दिया जाएगा, लेकिन जब भी दीर्घ में पूछा जाएगा तो पूछेगा मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, साथ ही साथ ये प्रश्न को पक्का जोड़ देगा कि मानव भूगोल के कुछ क्षेत्रों का नाम बताइए, ये पक्का जोड़ ही देता है, ठीक है। तो देखिए दीर्घ में के दीर्घ में कैसे जवाब देना है, तो ये तो इसका उत्तर हो ही गया। फिर आपको मानव भूगोल को और परिभाषित करना है ताकि दीर्घ में पांच में पांच आपको नंबर मिल जाए, ठीक है। जैसे देखिए फिर आपको लिखना है पैराग्राफ चेंज करके, मानव भूगोल की व्याख्या भिन्न भिन्न विद्वानों द्वारा भिन्न भिन्न प्रकार से की गई है, जैसे कि निम्नलिखित परिभाषाओं से स्पष्ट है, ठीक है। पॉइंट बना करके लिखिएगा, जर्मन मानव भूगोल शास्त्री फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार, और अनुसार जैसे ही लिखिएगा जो लाइन है इसको इन्वर्टेड कोमा में घेर दीजिएगा तो पांच में पांच कोई नहीं काटे, कोई नहीं काटेगा, ठीक है। फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार क्या है, तो मानव भूगोल के दृश्य सर्वथा वातावरण से संबंधित होते हैं, जो स्वयं भौतिक दशाओं का क्या होता है, तो एक योग होता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों कभी कभी आपके Exam में पूछा जाता है कि फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार मानव भूगोल क्या है, ठीक है, दो नंबर में पूछा जाता है। फिर यह नहीं पूछेगा कि मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, कभी कभी पूछा जाता है कि फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार मानव भूगोल क्या है, तो आपको उत्तर क्या लिखना है, तो उत्तर आपको यह लिखना है कि मानव भूगोल फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार मानव भूगोल मानव भूगोल के दृश्य सर्वथा वातावरण से संबंधित होते हैं, जो स्वयं भौतिक दशाओं का क्या होता है, तो योग होता है, ठीक है। इसी प्रकार ये तो पहला परिभाषा हो गया फ्रेडरिक रेटजेल के अनुसार। दूसरा परिभाषा भी आपको लिखना है, कम से कम दो विद्वानों का मत तो लिखना ही लिखना है। तो देखिए रेटजेल के अनुसार, अब रेटजेल रेटजेल की सॉरी रेटजेल की शिष्य आप फ्रेडरिक रेटजेल के, रेटजेल का मतलब फ्रेडरिक रेटजेल, ठीक ठीक है। तो फ्रेडरिक रेटजेल की स्टूडेंट थी, छात्रा थी कुमारी सेम्पल, ठीक है। कुमारी सेम्पल ने मानव भूगोल की व्याख्या इस प्रकार की है। उनका कुमारी सेम्पल का कहना था, देखिए कुमारी सेम्पल का नाम कहीं कहीं आप लोग एनएल सेम्पल भी देखे होंगे, तो दोनों बात बराबर है, सेम है, ठीक है।
कुमारी सेम्पल ने कहा कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का क्या है, तो अध्ययन है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों कभी कभी ये भी आपको पूछा जाता है दो, दो नंबर में कि कुमारी सेम्पल के अनुसार मानव भूगोल क्या है, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, यदि पूछेगा कि कुमारी सेम्पल के अनुसार मानव भूगोल क्या है, तो आपको लिखना है कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। कभी-कभी आपको ऑब्जेक्टिव में यह भी प्रश्न है, प्रश्न है ना दे, दे देगा कि मानव भूगोल, यानी कि यह लाइन उठा करके दे देगा डायरेक्टली, मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन, और ऑप्शन दे देगा यह किसने कहा, फ्रेडरिक रेटजेल ने कहा कि रिटर ने कहा कि सैंपल ने कहा, तो उत्तर, उत्तर क्या हो जाएगा, तो सैंपल ने कहा, ठीक है। तो दीर्घ में कम से कम मानव भूगोल को इतना आपको है ना लिख देना है। इन सभी पॉइंट को वैसे भी मैंने वीडियो आप देख लीजिएगा, अच्छी तरीके से मैंने समझाया है, ठीक है। और फिर रिपीट करना अच्छा नहीं लग रहा है। तो प्यारे बच्चों दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्या है कि मानव भूगोल के कुछ क्षेत्रों के नाम बताएं। कल के या कल के वीडियो में तो बताएं बताएं थे क्षेत्र, ठीक है। प्यारे बच्चों देखिए जिस प्रकार भूगोल का, भूगोल को हमने दो क्षेत्रों में बांट, बांटा था, कितने क्षेत्र में, एक तो भौतिक भूगोल, दूसरा मानव भूगोल, ठीक है। उसी प्रकार मानव भूगोल को अध्ययन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो इसे कई क्षेत्रों में बांट देते हैं। जैसे देखिए समाज के लिए यदि हम अध्ययन करेंगे तो क्या होगा, सामाजिक कल्याण का भूगोल, सांस्कृतिक का अध्ययन करेंगे तो सांस्कृतिक भूगोल, ठीक है, लिंग का भूगोल, लिंग का भूगोल मतलब पुरुष है कि महिला है, क्या जन्म दर क्या है, मृत्यु दर क्या है, सारा का सारा इसके अंतर्गत है ना देखा जाता है। इसी प्रकार ऐतिहासिक भूगोल, अधिवास भूगोल, कृषि भूगोल, औद्योगिक भूगोल, संसाधन भूगोल, ठीक है। तो हालांकि आपको Exam में तो मात्र चार ही लिखना पड़ेगा, हम आपको आठ हम दे दिए, ठीक है, ताकि आप दो तीन भूल भी जाएं तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। प्यारे बच्चों ये भी आपको दो नंबर में डायरेक्टली पूछा जाता है, लेकिन जब देखिए, लेकिन जब दीर्घ में पूछेगा तो इसको इसको सटा देगा, यानी दोनों प्रश्न को मिला करके दीर्घ बना दिया जाता है, तो आपका एक दीर्घ भी ऑटोमेटिक कंप्लीट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आता है प्यारे बच्चों, यह तीसरा है। देखिए इसको अच्छे से आपको समझना है, क्या नियतिवाद, निश्चयवाद, पर्यावरणीय निश्चयवाद, पर्यावरणीय नीति, यह चारों एक है, ठीक है। नियतिवाद बोलिए, निश्चयवाद बोलिए, बात बराबर, या पर्यावरणीय निश्चयवाद बोलिए तो भी बात बराबर, या पर्यावरणीय नियतिवाद बोलिए, चार यानी कि चारों का चारों मतलब एक है, चारों अलग नहीं है। Bihar Board में घुमा फिरा करके पूछ देता है, कभी पूछ देता है पर्यावरणीय नियतिवाद से क्या समझते हैं, कभी पूछ देगा निश्चयवाद क्या होता है, कभी पूछ देगा नियतिवाद क्या होता है। तो प्यारे बच्चों ये सभी चारों के चारों एक ही हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर है ना क्या हो जाएगा, ये भी हम आपको अच्छे तरीके से है ना समझाए थे। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, इस विचारधारा के अनुसार मनुष्य के प्रत्येक क्रियाकलाप, क्रिया, क्रियाकलाप को पर्यावरण से नियंत्रित किया जाता है। प्यारे बच्चों मैंने बताया था नियतिवाद के अंतर्गत क्या होता था कि जब मानव पहले के समय में, यानी कि यूं आप यह कह लीजिए कि जब बुद्धि नहीं था, यानी कि आदि मानव था, तो मानव जो है पूरा का पूरा प्रकृति पर डिपेंड होता था, तो यानी कि प्रकृति जैसा चाहती थी वैसा मानव के साथ है न करवाती थी, यानी कि बारिश होगा तभी मानव खेती कर पाएगा, बारिश नहीं हो पाएगा तो मानव खेती नहीं कर पाएगा, ठीक है।
तो अर्थात हम कह सकते हैं कि इस विचारधारा के अंतर मानव क्या था, तो प्रकृति का गुलाम था, ठीक है। हालांकि ये भी हम आपको समझा चुके हैं पिछले वीडियो में, अच्छे से देख देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अनुसरण करने वाले मानते हैं कि भौतिक कारक जैसे जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति आदि मानव के समस्त क्रियाकलाप और जीवन शैली आदि को नियंत्रित करते हैं। कौन करते हैं? तो प्राकृतिक नियंत्रण करते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, लिखने के लिए वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगा, लिंक है ना, मिल जाएगा, वहां से आप वेबसाइट से लिख लीजिएगा, ठीक है। हाँ, लेकिन हम आपको यह नहीं बताएंगे कि कौन सा प्रश्न वीवीआई है कि एमवीवीआई। देखिए प्यारे बच्चों, मेहनत बहुत लगता है, ठीक है, मेहनत बहुत लगता है और बदले में मुझे कुछ ना मिले, ठीक है, तो तो भी दिक्कत है, दिक्कत है कि नहीं दिक्कत, आप ही जरा सोच करके नहीं देखिए, ठीक है। इसलिए मजबूरन मैं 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 चाहता हूं कि मैं अमाउंट नहीं लूँ, लेकिन मैं मजबूर है ना, मैं मजबूर है ना हो जाता हूं, क्योंकि मुझे भी अपना जीवन यापन देखना पड़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है प्यारे बच्चों, संभववाद। देखिए अब यह जो चौथा प्रश्न है, संभववाद या संभावनावाद, यानी दोनों एक है, दोनों अलग नहीं है, ठीक है। देखिए हम आपको इसलिए कंफ्यूजन क्लियर दूर कर देना चाहते हैं क्योंकि कभी-कभी Exam में संभववाद पूछ देता है, कभी-कभी संभावनावाद, तो आपको लगेगा कि अलग है, यानी कि जानते हुए भी आप उत्तर नहीं दे, छोड़ करके है ना चले ना आइएगा, इसलिए हम दोनों दे देते हैं ताकि आपको किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है। संभववाद या संभावनावाद से आप क्या समझते हैं? प्यारे बच्चों, मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि मानव के पास जब बुद्धि आ, बुद्धि आया, दिमाग आया, तो मानव ने क्या किया, तो पर्यावरण को चुनौती दिया, ठीक है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत देखते हैं, देखिए इस विचारधारा के अंतर्गत मनुष्य अपने पर्यावरण में परिवर्तन करने में समर्थ है, यानी कि चुनौती दिया। मनुष्य ने कहा कि अच्छा बारिश नहीं होगा, कोई बात नहीं, हम क्या करेंगे, हम कुएं खोद देंगे और कुआं खोद करके पानी निकाल करके सिंचाई करेंगे, ठीक है। मानव ने कहा अच्छा नदियां सूख जाएगी, कोई बात नहीं, नदी सूख गया सूख गया, हम क्या करेंगे, तो चापाकल है ना लगा देंगे या बोर्डिंग गाड़ देंगे या नहर बना देंगे, उसके माध्यम से खेती है ना कर पाएंगे और अपना विकास कर लेंगे, ठीक है। तो मानव ने क्या किया, कि, क्या किया, तो मानव ने पर्यावरण को चुनौती दिया, ठीक है, तथा वह प्रकृति दत्त अनेक संभावनाओं का इच्छानुसार अपने लिए प्रयोग किया, यानी कि चुनौती देकर के, जैसे बारिश नहीं हुआ तो बारिश ने नहीं हुआ तो मानव ने क्या किया, तो प्रकृति पर डिपेंड रहना छोड़ दिया, बल्कि छोड़ करके कुआं हो गया, नहर हो गया, बोर्डिंग पंप हो गया, इसकी सहायता से मानव ने क्या किया, तो सिंचाई किया और अपना विकास किया, ठीक है। तो यूं हम कह सकते हैं कि मानव ने प्रकृति को चुनौती देना शुरू कर दिया, ठीक है। अब देखिए मानव एवं पर्यावरण के परस्पर संबंध में यह जो विचारधारा था वह क्या था, तो मानव केंद्रित था, और यह विचारधारा समझा गया क्या, तो संभव हुआ, ठीक है। यानी कि मानव ने वह संभव कर दिया। यदि संभव क्या किया, यानी कि बारिश नहीं हुआ तो बिना बारिश का खेती करना, यानी यानी कुआँ के माध्यम से या नहर के माध्यम से या सिंचाई के माध्यम से, ठीक है। अब प्यारे बच्चों नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए नव नवनियतिवाद और नवनिश्चयवाद दोनों का दोनों एक ही है, ठीक है। तो प्रश्न आता है नवनियतिवाद या नवनिश्चयवाद से आप क्या समझते हैं? तो प्यारे बच्चों देखिए हुआ यूँ कि मानव ने तो मानव ने क्या किया था, चुनौती दिया पर्यावरण को, लेकिन मानव को बाद में पता चला कि यदि हम पर्यावरण को चुनौती देंगे वह चुनौती एक सीमा तक ही है, यानी कि बारिश नहीं हुआ तो चापाकल के या कुआँ के माध्यम से या नहर के माध्यम से तो सिंचाई तो कर लेंगे, यानी बारिश साफ ही नहीं हुआ, पूरे जमीन का जो स्तर होता है उसका पानी ही पानी पूरा समाप्त हो गया, फिर मानव क्या सिंचाई कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो कहा गया कि आ, मानव प्रकृति को चुनौती तो दे सकता है लेकिन एक सीमा के ही अंतर्गत वो दे सकता है, सीमा से बाहर नहीं दे सकता है, ठीक है। तो इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं। यह विचारधारा उपरोक्त दोनों विचारधाराओं की चरम अवस्था के बीच का दर्शन है। ग्रिफिथ टेलर ने माना है कि मानव एक निश्चित सीमा तक ही पर्यावरण को प्रभावित कर सकता है, यानी चुनौती दे सकता है। इसी प्रकार उसने मानव की बुद्धि कुशलता को भी पर्यावरण को प्रभावित करने में एक सीमा तक ही सक्षम माना, यानी कि एक ही सीमा तक, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा, ठीक है, चुनौती ही दे दिया पर्यावरण को, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव भूगोल किस प्रकार अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है? प्यारे बच्चों ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन आज तक कभी आया ही नहीं है, फिर भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन था इसलिए मैंने आपको दे दिया, ठीक है। देख लेते हैं इसका उत्तर। मानव भूगोल के अंतर्गत भूपटल के विभिन्न भागों में प्राकृतिक वातावरण के संदर्भ में मानवीय क्रियाकलापों के अध्ययन को प्रधानता प्रदान की जाती है। चूंकि मानव चूंकि मानव मानवीय समाज की एक महत्वपूर्ण इकाई है, अतः मानव भूगोल का उन सभी सामाजिक विद्वानों से स्वतः संबंध हो, हो जाता है जो अपने, देखिए कहने का मतलब है, इसको उतार लीजिएगा, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि मानव भूगोल किस प्रकार अन्य सामाजिक विद्वानों से संबंधित है। प्यारे बच्चों देखिए मानव भूगोल के अंतर्गत हम क्या देखते हैं कि भूपटल पर का जितना भी है, चाहे वो मान के चले कृषि है, ठीक है, चाहे वो आर्थिक है, नगर है, तो उसके अंतर्गत जो भी हम लोग देखते हैं, जो भी संबंध है, है ना, देखते हैं, उसमें क्यों देखते, क्यों हुआ, कैसे हुआ, ठीक है, इन सारी का विवेचना हम लोग देखते हैं। अतः जिसमें क्यों कैसे लग जाए, विवेचनापूर्ण बन जाए, वो ऑटोमेटिक विज्ञान हो जाता है। इसलिए इसे सामाजिक विज्ञानों से, इसलिए मानव भूगोल क्या है तो सामाजिक विज्ञानों से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, संभववाद और निश्चयवाद में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। प्यारे बच्चों ये कभी कभी दीर्घ में आता है, यानी यूँ समझिए कि सात साल में एक बार, ठीक है, इसलिए इसको नहीं भी देखिएगा तो कोई टेंशन नहीं है। संभववाद और निश्चयवाद क्या है, देखिए संभववाद और निश्चयवाद, पहला बात तो यह कि दोनों का परिभाषा उठा करके हम रख दिए, यानी कि अभी जो हम तुरंत बताए संभव और निश्चयवाद, यानी कि ये वाला, ठीक है, इसलिए इसको समझाने का कोई जरूरत नहीं है, हम सेकेंड वाला हम बता देते हैं, ठीक है। देखिए संभववाद के अंतर्गत इसके जो समर्थक थे, यानी इस विचारधारा को मानने वाले कौन थे, तो विडाल डीला बलास तथा लूसियन फेवरे थे, ठीक है। और इस निश्चयवाद का जो विचारधारा था इसका समर्थक कौन थे, इसका समर्थक थे, यानी इस विचारधारा के समर्थक कौन थे, तो फ्रेडरिक रेटजेल थे, ठीक है। और ये जो पहला पहला पॉइंट है मैंने परिभाषा ही लिखा दिया। जैसे देखिएगा, इस विचारधारा के अनुसार मनुष्य अपने पर्यावरण से परिवर्तन करने में समर्थ है तथा वह परिभाषा है कि नहीं है, ठीक है, देख लीजिएगा। तो पहले तो कुल मिलाकर के लघु में सात प्रश्न ही है, ठीक है। इससे देखिए, इस सात से बाहर Exam में नहीं आएगा, चाहे कोई सा भी Exam हो, Bihar Board हो, झारखंड बोर्ड हो, ठीक है, Bihar Board हो या झारखंड बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो या रा-, या राजस्थान बोर्ड हो, कहीं इसके बाहर क्वेश्चन आपको नहीं आएगा। लेकिन कौन सा क्वेश्चन वीवीआई है या एमवीवीआई है, देखिए एमवीवीआई मात्र हम एक ही क्वेश्चन इसमें से एमवीवीआई करते हैं, ठीक है। और यदि इस चैप्टर से आना होगा तो वही आएगा, ठीक है। यदि वो नहीं आए तो पक्का गारंटी के साथ कि वीवीआई से आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों, यदि आप जानना चाहते हैं कि 2022 Exam के लिए कौन सा एमवीवीआई है, वीवीआई है, या इस फाइल को आप पूरा का पूरा पीडीएफ फाइल में आप लेना चाहते हैं, ठीक है। अब एक तो फाइल है नहीं, चूँकि लघु है, दीर्घ है, वस्तुनिष्ठ है, ऑल सब्जेक्ट का, वो भी एक नहीं ऑल सब्जेक्ट का आपको मात्र 159 में आपको मिलेगा। आपको बस जाना है आर्ट सेंटर पर, यहाँ पर ज्वाइन बटन लिखा होगा प्यारे बच्चों, बस ज्वाइन क्लिक करना है। पेड कोर्स 12th 159 पे आप अमाउंट, ठीक है, कार्ड नंबर दीजिएगा, फिर आपका पेड एन हो जाएगा, तो आप इन सभी सुविधाओं का लाभ उठा सकेंगे। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी। अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करो, और यदि कोई भी दिक्कत होती है, है तो हमें कमेंट कर जरूर बताएं। धन्यवाद।